अगर आप साबुन और फेस बॉस का यूज अपने चेहरे को धोने के लिए करते हैं तो फ्रेंज इससे करना बंद कर दीजे क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में केमिकल्स होते हैं जो कि आपकी चेहरे की स्किन को खराब कर देते हैं फ्रेंज हमारे सरीर की और जो इसकिन होती है उसकी अपक्षा हमारे जो चेहरे की स्किन होती है वो काफी ज़दा पतली होती है इस के लिए आप नैच्रल चीज़ों का भी प्रयोग कर सकते हैं तो आज में दूद का प्रयोग बताने जा रही हूं जिसके आपको अपने चहरे को धोने के लिए प्रयोग कर सकते हैं साबून और फेस पॉस का यूज़ करने से इस तरीकी की समस्यां पहले ही होने लगती है तो फ्रेंस यदि आप भी समय से पहले बोगे नहीं होना चाहते हैं तो इसके लिए आप नैचरल चीजों का प्रियोग कर सकते हैं और अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं चलिए फ्रेंस अब मैं बताती हूँ कि आप अपने चेहरे को धोने के लिए दूथ का किस तरीके से प्रयोग कर सकते हैं और इससे आपको कितना ज़्यादा फायदा होगा फ्रेंस यदि आप कच्छे दूद का इस्तमाल अपने चेहरे को धोने के लिए करते हैं तो इससे आपके जो चेहरे की डेट सेल्स है वो निकल जाती है और आपका चेहरा साफ सुत्रा हो जाता है फ्रेंस ये एक प्राकरतिक नैच्टरल क्लिंजर की तरह काम करता है और ये आपके चेहरे के इन्फेक्शन को भी दूर रखता है यदि फ्रेंस हम बात करें दूद की तो दूद का प्रयोग बहुत ही पुराने समे से ही चेहरे के साथ साथ skin की खुबसूरती को बढ़ाने के लिए किया जाता था और दूथ इस नान के बारे में भी हम सभी जानते हैं कि दूथ इस नान से हमारे चहरे में एक कोमलता आती है सुन्दरता आती है और हमारी जो skin है वो tight रहती है तो फ्रेंस इस तरीके से आप दूद का प्रयोग अपने चहरे को धोने के लिए कर सकते हैं और ये ना सिर्फ आपके चहरे को धोने का काम करेगा यानि कि सफाई करेगा बलकि आपके चहरे को प्रकृतिक रूप से निखारने का भी काम करेगा तो फ्रेंज इस तरीके से अगर आप सावुन या फेस बॉस को छोग का दूद का प्रयोग अपने चेहरे को धोने के लिए करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मंद भी सावित होगा और आपके चेहरे को नेचरली तरीके से साफ भी करेगा तो उमीद करते हैं फ्रेंज की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही वेल के आइकन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर रहें और फ्रेंज अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज यसे लाइक और शियर जरूर करें